तो नमस्कार दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Knowledge Point PCM पर। और इस वीडियो में हम लोग बहुविकल्पीय प्रश्न देखेंगे जो कि अभ्यास एक का है। अभ्यास एक हमारा क्या था? तो अभ्यास एक हमारा संख्या पद्धति नाम से है और ये हम लोग चित्रा प्रकाशन का मैथमेटिक्स देख रहे हैं। तो सबसे पहला चैप्टर हम लोगों का है संख्या पद्धति, ये class 9 का है और class 9 का संख्या पद्धति नाम के चैप्टर में हम लोग बहुविकल्पीय प्रश्न इसमें सॉल्व करते हैं, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि एग्जाम में 20 नंबर का विकल्प आता है और हमारे जो चित्रा प्रकाशन का बुक है उसमें भी लास्ट में बहुत सारे विकल्प दिए गए हैं, 21 विकल्प हैं। तो इन सबको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो चलिए देखते हैं सबसे पहला प्रश्न क्या है। सबसे पहला प्रश्न है कि प्रत्येक परिमेय संख्या है। अब चार ऑप्शन दिए गए हैं, एक प्राकृतिक संख्या है, एक वास्तविक संख्या है, एक पूर्णांक है कि एक पूर्ण संख्या है। तो परिमेय संख्या किसको कहते हैं? आप सब जानते हैं कि जिसको भी हम p बाई क्यू के रूप में लिख सकें, जिसको भी हम p बाई क्यू के रूप में लिख सकें वो क्या होता है? परिमेय संख्या होता है। अब जो परिमेय संख्या है तो मैंने एक दिन आपको बताया था और आज भी बता दे रहे हैं, फिर से बता दे रहे हैं, अगर आप पूरा वीडियो देखते हैं तो आप सबको पता होगा कि देखिए इस तरह से एक ग्राफ बनाइए, इस तरह से देखिए, मान लीजिए ये सारी की सारी परिमेय संख्याएं हैं, ये परिमेय संख्या है और ये इधर क्या है, अपरिमेय संख्या है, ये अपरिमेय संख्या है। और सारी की सारी परिमेय संख्याएं और सारी की सारी अपरिमेय संख्याएं जब आपस में मिक्स कर दी जाती हैं तो बनता है हमारा वास्तविक संख्या। ये जो मिक्सअप बनता है वो वास्तविक संख्या होता है। अब आप लोग खुद सोचिए कि अगर कोई कहे कि वास्तविक संख्या आपके सामने बोल रहा है तो वास्तविक संख्या का मतलब दुनिया की सारी परिमेय संख्याएं और दुनिया की सारी अपरिमेय संख्याएं आपस में मिक्स हुई हैं तब वास्तविक संख्या बना है। यानी दुनिया की सारी परिमेय संख्या वास्तविक संख्या है, पर दुनिया की सारी वास्तविक संख्या परिमेय संख्या नहीं है। क्यों? क्योंकि वास्तविक संख्याएं जितनी हैं उसमें से कुछ तो परिमेय हैं, पर वास्तविक संख्याओं में अपरिमेय भी तो शामिल है। तो इस वजह से कहा जाता है कि दुनिया की सभी परिमेय संख्याएं वास्तविक संख्याएं हैं, परंतु दुनिया की सभी वास्तविक संख्याएं परिमेय संख्या नहीं है। इसी तरह से अपरिमेय संख्या के बारे में भी हम लोग कह सकते हैं। तो हम लोग देखते हैं इसमें प्रश्न क्या है कि प्रत्येक परिमेय संख्या है। तो बताइए क्या प्रा-, प्राकृतिक संख्या होती है? प्राकृतिक संख्या आप लोग जानते हैं क्या होता है, जो नंबर्स होते हैं जिसको सीधा सीधा अंक जिससे हम वस्तुओं को गिनते हैं वो प्राकृतिक संख्या होती है। अब जैसे एक बटा दो ले लीजिए, एक बटा दो मैंने ले लिया। अब बताइए ये परिमेय संख्या तो है पर प्राकृतिक तो नहीं है, तो एक बटा दो हमारा परिमेय संख्या है पर प्राकृतिक संख्या नहीं होगा, क्योंकि प्राकृतिक संख्या सीधी सीधी संख्याएं होती है।
जैसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, वस्तुओं, बच्चों को जिस संख्याओं से गिनते हैं। अब बच्चे किसी के पास दो बटा तीन बच्चे, एक बटा दो बच्चे, तीन दशमलव छः बच्चे, ऐसे थोड़ी ना होंगे। किसी के पास बच्चे होंगे तो एक होंगे, दो होंगे, तीन होंगे, चार होंगे। तो परिमेय संख्या प्राकृतिक संख्या हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती। तो इस वजह से पहला ऑप्शन हमारा नहीं है। पूर्णांक भी नहीं हो सकता। देखिए परिमेय संख्या मैंने एक बटा दो ले लिया, अब वो पूर्णांक तो नहीं है, पूर्णांक मतलब पूरा फुल अंक रहे। वास्तविक संख्या है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि वास्तविक संख्या के अंदर परिमेय संख्याएं भी सारी की सारी शामिल हैं और अपरिमेय संख्या भी सारी की सारी शामिल हैं, यानी कि प्रत्येक परिमेय संख्या एक वास्तविक संख्या होती है, यानी यही हमारा सी ऑप्शन सही है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। लिखा है दो परिमेय संख्याओं के बीच में कोई परिमेय संख्या नहीं होती, ठीक एक परिमेय संख्या होती है, अपरिमित रूप से अनेक परिमेय संख्याएं होती हैं। तो आप लोग जान लीजिए कि कभी भी द्वि संख्या के बीच में पूछे कितनी संख्याएं, तो हमेशा दो संख्याओं के बीच में अनंत संख्याएं होती हैं, हमेशा अनंत संख्याएं, अपरिमित संख्याएं होती हैं। जैसे आपसे पूछा जाए कि तीन और चार के बीच की दस संख्या बताइए, तो तीन और चार के बीच में तीन दशमलव एक भी है, तीन दशमलव एक दो भी है, तीन दशमलव एक दो दो भी है, तीन दशमलव एक तीन तीन चार भी है। ऐसे आप कितना लिख सकते हैं सोचिए। इसी तरह से आगे अंक बढ़ाते चले जाइए। अब आगे अंक कितना बढ़ा सकते हैं, अनंत अंक बढ़ा सकते हैं। इसी तरह से ये तो तीन दशमलव एक पर चल गया इतना, तीन दशमलव दो लिखिए, फिर ऐसे चला सकते हैं बहुत सारा, तीन दशमलव दो दो हो गया, तीन दशमलव तीन चार हो गया, इस तरह से बहुत सारी संख्या है। तो तीन चार के बीच की तो है ये सारी की सारी। तो इस वजह से कभी भी किसी भी दो संख्या के बीच में कितनी संख्याएं होती हैं, तो हमेशा कोई भी दो संख्या आपके सामने बोल दिया जाए उसके बीच में अपरिमित रूप से अनेक संख्याएं होंगी। तो हम लोगों का दूसरा नंबर प्रश्न है, दूसरा नंबर प्रश्न था कि दो परिमेय संख्याओं के बीच में कोई परिमेय संख्या नहीं होती, तो ये पहला गलत है, ठीक एक परिमेय संख्या ये भी गलत है। अपरिमित, अपरिमित माने अनंत रूप से अनेक परिमेय संख्या, यही सी वाला ऑप्शन हमारा सही है। फिर इसके बाद नीचे देखिए लिखा है किन्हीं दो अपरिमेय संख्याओं का गुणनफल होता है, तो दो अपरिमेय संख्याओं का गुणनफल क्या होता है, तो दो अपरिमेय संख्याओं का सदैव एक अपरिमेय होगा, ऐसा जरूरी नहीं है, सदैव एक परिमेय होगा ये भी जरूरी है, सदैव एक पूर्णांक होगा ये भी जरूरी है, कभी परिमेय कभी अपरिमेय। हाँ यही सी डी वाला ऑप्शन सही है, तो तीसरे का डी ऑप्शन सही है। कैसे ये ऑप्शन सही मैं कह रहा हूँ, तो उसका एग्जाम्पल देखना है। तो देखिए जैसे अंडर रूट तीन एक क्या है, अपरिमेय संख्या है। कोई भी चीज अंडर रूट में फंस जाए तो वो अपरिमेय होता है, तो ये अपरिमेय संख्या है और ये क्या है, ये भी अपरिमेय है। अब इन दोनों का आप गुणा कर दीजिए तो अंडर रूट तीन अंडर रूट तीन का गुणा खाली खाली तीन हो जाएगा, एक परिमेय संख्या मिल गया। क्या मिल गया हमें, परिमेय मिल गया। लेकिन ये देखिए ये अंडर रूट तीन क्या है, अपरिमेय है, और ये क्या है, ये भी अपरिमेय है। तो यहाँ पर दोनों अपरिमेय हैं और गुणा करने पर क्या मिला, अंडर रूट छः मिला, और अंडर रूट छः भी क्या है, अपरिमेय है।
तो यहाँ पर भी मैंने दो अपरिमेय का गुणा करवाया और यहाँ पर भी दो अपरिमेय का गुणा करवाया। यहाँ पर दो अपरिमेय का गुणा परिमेय आ रहा है और यहाँ पर दो अपरिमेय का गुणा अपरिमेय ही आ रहा है। तो देखिए दो अपरिमेय का गुणा करने पर परिमेय भी आ सकता है और दो अपरिमेय का गुणा करने पर अपरिमेय भी आ सकता है, तो कुछ भी आ सकता है। इसीलिए हम लोग तीसरे का ऑप्शन कौन सा सही करेंगे, डी। कभी परिमेय हो सकता है, कभी अपरिमेय हो सकता है। चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। लिखा है एक परिमेय संख्या का दशमलव निरूपण नहीं हो सकता। क्या हम एक अपरिमेय संख्या का परिमेय संख्या का दशमलव निरूपण नहीं कर सकते, या एक परिमेय संख्या का दशमलव निरूपण नहीं हो सकता? तो परिमेय संख्या का दशमलव निरूपण कभी भी अशांत अनावर्ती नहीं हो सकता। आप सब जानते हैं कि कोई भी परिमेय संख्या है तो उसका दशमलव प्रसार या तो शांत होगा या फिर अशांत आवर्ती होगा। अशांत हो सकता है, अशांत का मतलब अनंत तक जाने वाला। आप सबको मैंने समझाया था, या फिर से आप लोग देख सकते हैं। देखिए जो डेसिमल होते हैं, जो दशमलव होते हैं, जो दशमलव होते हैं, ये दशमलव दो प्रकार के होते हैं। सबसे पहला है शांत और दूसरा है अशांत। दूसरा है अशांत। अशांत वाले फिर से दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं आवर्ती और एक होता है अनावर्ती। एक होता है अनावर्ती। जो शांत शांत दशमलव किसे कहते हैं, जैसे दो दशमलव तीन, चार दशमलव छः पाँच, दो, चार दशमलव दो तीन तीन, इस तरह से। देखिए जो दशमलव के बाद एक अंक, दो अंक, तीन अंक जाकर और रुक जाए उसी को कहते हैं शांत दशमलव। अशांत दशमलव किसे कहते हैं, जो अनंत तक जाए, जिसे दो दशमलव तीन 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 ऐसे अनंत तक जाएगा। तो अनंत तक जा रहा है इस वजह से अशांत। अशांत का मतलब होता है अनंत तक जाने वाला, और आवर्ती का मतलब होता है जो अनंत तक जा रहा है वो रिपीट करता जा रहा है, जिसे जीरो दशमलव एक आठ एक आठ एक आठ, देखिए अनंत तक जा रहा है पर रिपीट करता हुआ जा रहा है, तो रिपीट करता हुआ जाए तो उसी को आवर्ती कहते हैं। तो देखिए अशांत माने अनंत तक जाने वाला, आवर्ती माने एक ही संख्या बार बार आए। अनावर्ती का मतलब क्या होता है, देखिए अशांत अनावर्ती, तो देखिए तीन दशमलव एक चार एक पाँच नौ दो छः तीन इस तरह से अनंत तक जा रहा है। अब देखिए अनंत तक जा रहा है इसलिए अशांत हो गया, और हर बार नई संख्या आ रहा है, कुछ भी रिपीट करता, अनंत तक जा रहा है पर रिपीट करता हुआ नहीं जा रहा है, तो इसलिए इसको अनावर्ती कहते हैं। और आप सब जानते हैं कि दुनिया में जितने शांत दशमलव हैं ये सब के सब परिमेय होते हैं, ये सब के सब परिमेय होते हैं। जितने आवर्ती हैं ये भी सब के सब परिमेय होते हैं, ये भी सबके सब परिमेय होते हैं। और जो अनावर्ती वाले हैं ये परिमेय नहीं होते, ये अपरिमेय होते हैं, ये अपरिमेय होते हैं।
तो इस वजह से हम लोग इस क्वेश्चन को देखते हैं। और क्वेश्चन क्या था कि एक परिमेय संख्या का दशमलव निरूपण, तो देखिए एक परिमेय संख्या शांत भी हो सकती है, अशांत भी हो सकती है, और अशांत आवर्ती होगा। अगर अशांत रहेगा तो अशांत आवर्ती होगा, अशांत अनावर्ती नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि अशांत अनावर्ती वाले अपरिमेय होते हैं, इसको हम भिन्न में नहीं बदल सकते। तो हमारा डी ऑप्शन सही है। इसमें पूछ रहा है नहीं हो सकता, कौन सा नहीं हो सकता, तो अशांत अनावर्ती नहीं हो सकता। चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। लिखा है निम्न निम्नलिखित में से कौन सी एक संख्या अपरिमेय संख्या है। तो देखिए ये एक शांत दशमलव है और शांत दशमलव तो परिमेय होगा भाई। इसको देखते हैं, लिखा है जीरो दशमलव एक चार फिर एक छः के ऊपर बार लगा है, यानी एक छः आएगा फिर एक छः फिर एक छः फिर एक छः फिर एक छः, इस तरह से अनंत तक जाएगा। तो यानी कि ये अशांत है, अनंत तक जा रहा है तो अशांत है, और रिपीट करता हुआ जा रहा है, एक छः एक छः बार बार आएगा तो रिपीट करता हुआ जा रहा है, यानी अशांत आवर्ती है। और मैंने आप सबको बता रखा है, अभी अभी मैंने बताया कि अशांत आवर्ती वाले परिमेय होते हैं। यहाँ सी ऑप्शन देखिए तो एक चार एक छः के ऊपर बार लगा, यानी यही बार बार आएगा, एक चार एक छः आया, फिर एक चार एक छः आएगा, फिर एक चार एक छः आएगा। बार का मतलब यही चीज़ बार बार आए और अनंत तक जाए, तो यही चीज़ रिपीट करता हो जाएगा। और जब चार चार संख्याएं रिपीट करते हुए जाएंगी तो ये अशांत तो हैं, अनंत तक जाएंगी तो अशांत तो हैं, पर एक ही संख्या रिपीट करती हुई जा रही है, यानी आवर्ती है, और आवर्ती है तो परिमेय हो गया। यहाँ पर इसको देखिए, ये हर बार नए तरीके से आ रहा है। देखिए चार जीरो आया, फिर चौदह डबल जीरो आया, फिर चौदह ट्रिपल जीरो आया, फिर चौदह चार बार जीरो आएगा। इस तरह से हर बार नए तरीके से आ रहा है और नए तरीके से आ रहा है और अनंत तक जा रहा है। तो ये अशांत भी है और अनावर्ती भी है, इसलिए अपरिमेय है। चलिए छप्पन बटा दो सौ का दशमलव प्रसार है। अब बताइए छप्पन बटा दो सौ का दशमलव प्रसार कैसा होगा? तो छप्पन बटा दो सौ का दशमलव प्रसार अगर आपको देखना है तो यहाँ पर देख लीजिए। देखिए छप्पन बटा दो सौ इसका दशमलव प्रसार क्या होगा? तो देखिए दशमलव प्रसार अगर देखना है कि कैसा होगा तो बहुत सिंपल सा काम करते हैं। ये जो हर है इसका हम एलसीएम निकालते हैं, तो 200 का एलसीएम निकालिए, दो से काटेंगे सौ आएगा, फिर दो से काटेंगे पचास आएगा, फिर दो से काटेंगे पच्चीस आएगा, फिर पाँच से काटेंगे पाँच आ गया, फिर पाँच से काटिए एक आ गया। ऐसे करने के बाद आप लोग देखिए कि इसमें कौन कौन सी संख्या है। अगर केवल इसमें दो ही दो रहे, पूरा का दुई दुई रहे, तो समझ जाइए कि शांत होगा। अगर पूरा का पूरा पांचे पांच रहे तब भी कहेंगे शांत है, और अगर दो पांच का मिक्सअप है तब भी कहेंगे शांत है। अगर दो पांच के अलावा कोई संख्या आ जाता, इसमें कहीं पर तीन लिखा रहता तो हम अशांत कह देते, सात लिखा रहता अशांत कह देते, कुछ भी दो पांच के अलावा अगर कुछ भी आ गया इसमें तो अशांत कह देंगे। तो देखिए भाई दो आया है कोई दिक्कत नहीं, ये भी दो आया कोई दिक्कत नहीं, ये भी दो आया कोई दिक्कत नहीं, पांच आया कोई दिक्कत नहीं, पांच आया कोई दिक्कत नहीं, दो और पांच से कोई दिक्कत नहीं है। अगर दो पांच के अलावा एक भी कोई संख्या आ गया तो अशांत हो जाएगा, और नहीं तो केवल दो पांच रहे, केवल दुई दुई रहे, केवल पाँचे पाँच रहे या दो पाँच का मिक्सअप रहे तो हम कहेंगे कि शांत है।
तो इस तरह से हम लोग बता सकते हैं इसका आंसर। और छप्पन बटा जो दो सौ है इसका दशमलव प्रसार हमारा शांत दशमलव होगा, यानी बी ऑप्शन सही है। चलिए अंडर रूट दो का दशमलव प्रसार लिखिए, बताइए क्या होगा। तो अंडर रूट दो का दशमलव प्रसार क्या होगा, अशांत आवर्ती होगा, अनावर्ती होगा। यानी कि देखिए अंडर रूट में दो है और अंडर रूट दो का मतलब क्या होता है, अंडर रूट दो कोई भी अभाज्य संख्या अगर अंडर रूट में फंस गई, कोई भी चीज़ अंडर रूट में फंस गया और अगर आप उसको बाहर निकालते हैं दशमलव प्रसार के रूप में तो हमेशा अशांत अनावर्ती आएगा। तो इसका दशमलव प्रसार अशांत अनावर्ती है। आठवां नंबर यानी कि डी ऑप्शन सही है। आठवां नंबर देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी एक अपरिमेय संख्या है। अपरिमेय संख्या वही होती है जो अंडर रूट में फंस जाए। तो अंडर रूट में फंसने वाली कौन सी है, तो देखिए चार बटा नौ फंसेगा, नहीं फंसेगा। क्यों? क्योंकि चार बाहर निकलेगा दो हो जाएगा और नौ निकलेगा तीन हो जाएगा, तो दो बटा तीन इसका माना जाएगा। इसका देखिए तीन से बारह काट देंगे कितना आएगा, चार आएगा, तीन चौक बारह, चार आ गया। अब चार अंडर रूट में फंसेगा नहीं, चार बाहर निकल कर दो हो जाएगा, तो इसका आंसर दो है, ये भी निकल जाएगा। इक्यासी भी निकल जाएगा, नौ आ जाएगा। यानी कि यही जो अंडर रूट सात है यही हमारा अपरिमेय संख्या, यही फंस जाएगा अंडर रूट में। जो अंडर रूट में फंसा रह जाए वही हमारा अपरिमेय संख्या होता है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देखते हैं, नौवां नंबर लिखा है पी बाई क्यू के रूप में इसको प्रदर्शित करो और फिर बताओ चारों में से कौन सा सही है। तो एक दशमलव नौ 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 को हम लोग पी बटा क्यू में प्रदर्शित करते हैं। तो चलिए देखते हैं, यानी कि एक दशमलव नौ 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 इस तरह से करते हम लोग चले जाते हैं। और देखिए इसको हम लोग बदलते हैं भिन्न के रूप में। तो कैसे बदलेंगे, तो बहुत सिंपल है, इसको लगाना एकदम आसान है। देखिए मैंने बता रखा था कि आप लोग इसी इसी अभ्यास का हमारा वीडियो, पिछला वाला वीडियो देखिए एक दशमलव तीन अभ्यास का इसी चैनल पर पड़ा हुआ है, जाकर वहां पर देखिए मैंने किस तरह से बता रखा है। बहुत ही शॉर्टकट तरीका मैंने बता रखा है वहां पर, और इसको लगाने का तरीका मैंने वहां पर बहुत अच्छे से समझा रखा है। और आप सब जो लोग देख चुके हैं वो जानते होंगे कि एक दशमलव नौ के ऊपर बार, यानी इसको सबसे पहले ऐसे लिख देंगे, फिर क्या करेंगे दशमलव के इधर जो है उसको लिखकर प्लस लगाएंगे। देखिए दशमलव के इधर एक है तो एक लिखकर प्लस लगाए। फिर क्या करना है, देखिए क्या है जो अनंत तक जा रहा है, तो नौ है भाई अनंत तक जाने वाला, तो नौ को ऊपर लिखिए। अब बताइए कितनी संख्याएं हैं जो अनंत तक जा रही हैं, तो जितनी संख्याएं अनंत तक जा रही हैं, जितने प्रकार की संख्या अनंत तक जा रही है उतने ही नौ नीचे लिख लीजिए। अब देखिए इसको काट दीजिए, नौ से नौ कट गया तो एक प्लस, और नौ से नौ कट गया तो एक बचा, तो एक एक कितना आ गया, दो आ गया, यानी इसका आंसर दो सही है। आप लोग दूसरे तरीके से भी लगाकर देख सकते हैं, तो इसका आंसर दो ही आएगा। चलिए अगला नंबर दसवां नंबर क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं। तो दसवां नंबर क्वेश्चन है तीन अंडर रूट तीन और यहाँ पर अंडर रूट तीन लिखा है, कह रहा है कि इसको जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तो तीन अंडर रूट तीन है और अंडर रूट तीन के आगे कुछ नहीं तो समझ लीजिए वन लिखा है। अब बताइए तीन अंडर रूट तीन और एक अंडर रूट तीन जोड़ देंगे तो कितना आएगा, चार अंडर रूट तीन आ जाएगा, तो हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो गया। यहाँ पर भी दो सही था यानी सी वाला ऑप्शन सही था, और यहाँ पर भी सी ऑप्शन सही हो गया।
चलिए इससे आगे देखते हैं हम लोग। लिखा है कि अंडर रूट तीन और अंडर रूट दो और अंडर रूट तीन के बीच की एक परिमेय संख्या। अब चार ऑप्शन दिया है, कौन सी इसके बीच की है, तो हम लोग समझ सकते हैं कि इस इन दोनों के बीच की संख्या एक दशमलव पाँच है, क्योंकि अंडर रूट दो का मान होता है एक दशमलव चार एक चार और अंडर रूट तीन का मान होता है एक दशमलव सात तीन दो, तो इन दोनों के बीच की संख्या है एक दशमलव पाँच। तो इस तरह से आप लोग देख सकते हैं कि एक दशमलव पाँच होगा इसका आंसर। यहाँ पर डी ऑप्शन सही है, क्योंकि अंडर रूट दो का मान आप लोग भाग विधि से निकाल सकते हैं, एक दशमलव चार एक चार आएगा, एक दशमलव वन पॉइंट चार एक चार आएगा। इस तरह से अंडर रूट दो का मान आएगा एक दशमलव चार एक चार, अंडर रूट तीन का मान होता है एक दशमलव सात तीन दो। अब इसके बीच की संख्या कौन सी होगी, तो एक दशमलव पाँच ऑप्शन में है, तो एक दशमलव पाँच हमने टिक कर दिया और हमारा एक दशमलव पाँच ऑप्शन सही होगा, यानी डी वाला ऑप्शन सही होगा। अब चलिए हम लोग ग्यारह नंबर क्वेश्चन तक कर लिए हैं, बारह नंबर क्वेश्चन से सॉल्व करते हैं। देखिए बारह नंबर क्वेश्चन क्या है, एक बटा अंडर रूट में नौ माइनस अंडर रूट में आठ बराबर है। तो इसको चलिए सॉल्व करते हैं पहले हम लोग, फिर हम लोग जान पाएंगे कि इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं, बारह नंबर क्वेश्चन। चलिए इस क्वेश्चन को समझते हैं, बारह नंबर को। देखिए ये लिखा है और इसका हर क्या है, अपरिमेय संख्या। और आप सब जानते हैं कि भिन्न का नियम होता है कि किसी भी भिन्न का हर अपरिमेय संख्या नहीं होना चाहिए, हमेशा परिमेय संख्या होना चाहिए। और अगर किसी क्वेश्चन को हल कर, करते समय लास्ट में जो आंसर आया है वो भिन्नात्मक है और उस भिन्न का हर अपरिमेय संख्या है, तो उस अपरिमेय संख्या को परिमेय संख्या में बदल कर फिर उसे आंसर करते हैं, नहीं तो उसे गलत माना जाता है, वो गलत लिखने का तरीका है। तो देखिए आपके सामने एक भिन्न लिखा है और इसका हर क्या है, अपरिमेय संख्या है। तो अपरिमेय संख्या से इसको हमें परिमेय में बदलना है और अपरिमेय से परिमेय में कैसे बदलते हैं, परिमेयीकरण क्रिया में मैंने समझा रखा है, एक बार फिर से समझते हैं इसको। देखिए एक की जगह पर एक लिखिए बटे अंडर रूट नौ की जगह पर हम लोग तीन लिख सकते हैं, क्योंकि नौ अंडर रूट से बाहर निकलेगा तो तीन आएगा, माइनस अंडर रूट में आठ, तो ये है। अब इसका हर अभी भी अपरिमेय संख्या है, तो इसको अपरिमेय से परिमेय में कैसे बदलते हैं, तो मैंने बता रखा है कि जो चीज नीचे लिखा है इसी का ऊपर नीचे गुणा करेंगे, बस अंतर ये होगा कि जो चीज लिखेंगे उसका ये बीच वाला चिन्ह बदल जाएगा, माइनस तो प्लस हो जाएगा, अगर प्लस होता है यहाँ पर तो यहाँ माइनस कर देते, तो तीन प्लस अंडर रूट में आठ ये आ गया। अब देखिए आप लोग क्या करेंगे, इसका गुणा एक में करेंगे, तो इसका गुणा एक में करने से कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, जो चीज है वही रहेगा, क्योंकि एक में गुणा करने से कोई फर्क पड़ता नहीं है। और नीचे वाला देखेंगे तो ये माइनस बी और ये प्लस बी लिखा है, और ये माइनस बी ये प्लस बी का सूत्र होता है ये स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, यानी कि ये माइनस बी और ये प्लस बी इसका फार्मूला आप सब जानते होंगे, ये स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इसका फार्मूला होता है, यानी एक कोष्टक में ये माइनस बी रहे ए प्लस बी रहे, तो इसका फार्मूला होगा ये स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर। अब देखिए ये की जगह पर तीन है, यहाँ पर बी की जगह पर तीन है, बी की जगह पर अंडर रूट आठ है, यहाँ पर भी बी की जगह पर अंडर रूट आठ है, यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर प्लस है, तो सेम टू सेम यही फार्मूला बन गया। और इसका फार्मूला क्या होता है, ये स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर। अब ये की जगह तीन है तो तीन का स्क्वायर यानी ये square minus B square, B का मान क्या है अंडर रूट आठ है, तो बी स्क्वायर हो गया। तो ये स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर का फार्मूला था, यानी इसका इसका गुणा करेंगे तो ये स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर यही आ जाएगा। अब देखिए ऊपर वाला तो जैसे वैसे रहने दीजिए, और नीचे देखिए तीन का स्क्वायर क्या होगा, नौ होगा। देखिए तीन दूना छः नहीं होगा, तीन का स्क्वायर का मतलब होता है तीन का दो बार गुणा, यानी तीन त्रिक का नौ हो गया, तो तीन का स्क्वायर नौ हो गया माइनस अंडर रूट आठ का स्क्वायर केवल आठ होगा। और फिर ऊपर वाला देखिए आप लोग वैसे ही रहेगा, और नीचे देखिए नौ में से आठ के एक आएगा, और बटे में एक लिखने से कोई फर्क पड़ता नहीं है क्योंकि बटे में एक तो हमेशा छुपा रहता है, तो उसको नहीं लिखना है। और फिर नीचे यहाँ पर हम लोग आंसर कर देते हैं, ये हमारा आंसर है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देखते हैं, यानी कि हम लोगों का बारह नंबर क्वेश्चन का कौन सा ऑप्शन सही हुआ, तो डी ऑप्शन सही हुआ, तीन प्लस दो अंडर रूट दो, क्योंकि आठ को हम लोग दो दो अंडर रूट दो कह सकते हैं, तो इस वजह से हमारा डी वाला ऑप्शन सही हो गया है। तो बारह नंबर क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। यक्स का मान क्या दिया है, सात प्लस चार अंडर रूट तीन हो तो एक बटा यक्स का मान बताइए। तो कितना आसान सा सवाल है, चलिए देखते हैं इसको। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, तेरह नंबर क्वेश्चन है, यदि यक्स का मान इतना है तो एक बटा एक्स का मान बताइए। तो सॉल्व करना है, सॉल्व कैसे करेंगे, देखिए एक बटा यक्स है तो एक की जगह पर एक, बटे की जगह पर बटे, और यक्स की जगह पर यक्स का मान लिखिए सात प्लस चार अंडर रूट तीन। देखिए एक ऐसा भिन्न बन गया जिसका हर अपरिमेय संख्या है, तो अपरिमेय से पहले इसको परिमेय में बदलते हैं। तो परिमेय में कैसे बदलेंगे, तो आप सब जानते हैं इसका गुणा करवा देंगे, इसे नीचे वाले से ऊपर नीचे गुणा करवाएंगे तो सात और बीच का चिन्ह बदल देंगे हम लोग, तो सात माइनस चार अंडर रूट तीन का ऊपर गुणा करवा दीजिए और इसी का गुणा करवा दीजिए नीचे, सात माइनस चार अंडर रूट तीन। अब देखिए ऊपर वाले का एक में गुणा करवाने से एक में गुणा करवाने से कोई फर्क पड़ेगा नहीं, तो सात माइनस चार अंडर रूट तीन ही है। देखिए इसका एक में गुणा करवाने से एक से गुणा करवाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो एक में गुणा करवा कर वही चीज़ लिख दिए। और नीचे देखिए ये प्लस बी और ये माइनस बी, तो इसका फार्मूला होता है ये स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर। तो ये का मान क्या है सात, यानी सात का स्क्वायर माइनस बी का मान क्या है चार अंडर रूट तीन, यानी इसका स्क्वायर। अब देखिए इस ऊपर वाले को तो ऐसे रहने दीजिए सात माइनस चार अंडर रूट तीन, और नीचे देखिए सात का स्क्वायर क्या हो गया उनचास हो गया, माइनस किया माइनस, और देखिए चार का स्क्वायर हो गया सोलह, चार का स्क्वायर हो गया सोलह और अंडर रूट तीन। अब देखिए चार का स्क्वायर हो गया सोलह, बीच में गुणा है और अंडर रूट तीन का स्क्वायर केवल तीन होगा। फिर ऊपर देखिए सात माइनस चार अंडर रूट तीन ऐसे रहने दीजिए और नीचे उनचास माइनस और सोलह तो कितना होता है अड़तालीस, तो उनचास में से अड़तालीस घटेगा तो एक बचेगा, और बटे में एक लिखते नहीं है क्योंकि बटे में एक तो छुपा रहता है, तो सात माइनस चार अंडर रूट तीन यही हमारा आंसर हो गया।
मतलब कि हम लोग अगर तेरह नंबर क्वेश्चन का आंसर देखें तो तेरह नंबर क्वेश्चन का आंसर आप लोग देख सकते हैं, यानी कि हमारा ये वाला ऑप्शन सही है। सॉरी, तो सॉरी देखिए इसमें बी वाला ऑप्शन सही है, सात माइनस चार अंडर रूट तीन आया है और हम लोगों का भी सात माइनस चार अंडर रूट तीन आया है, तो इसमें सात माइनस चार अंडर रूट तीन, यही बी वाला ऑप्शन हमारा सही है, ये वाला सही है। चौदह नंबर देखते हैं हम लोग, व्यंजक इतना और इतने का मान होगा, तो इसको आप लोग बहुत आसानी से समझ सकते हैं। देखिए ये प्लस बी और ये माइनस बी, तो फार्मूला लगाएंगे ये स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर का, तो ये स्क्वायर करेंगे तो अंडर रूट पाँच का स्क्वायर माइनस दो का स्क्वायर चार होगा, तो अंडर रूट पाँच का स्क्वायर केवल पाँच हो जाएगा, दो का स्क्वायर चार, तो पाँच में से चार के एक आएगा, यानी यही हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर इसको लगा कर दिखाना हो तो इस तरह से देख लीजिए। देखिए हमारा क्वेश्चन यही तो है कि अंडर रूट पाँच प्लस दो, फिर है अंडर रूट पाँच माइनस दो। अब ये क्या है, ये प्लस बी और ये माइनस बी, यही तो है। और फार्मूला आप सब जानते हैं, ये स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, यानी अंडर रूट पाँच का स्क्वायर माइनस दो का स्क्वायर। अब अंडर रूट पाँच का स्क्वायर केवल पाँच माइनस दो का स्क्वायर चार, तो पाँच में से चार के एक आएगा, यानी कि यही हमारा सी वाला ऑप्शन सही है इसका, तो सी वाला ऑप्शन सही है। यहाँ पर पाँच पंद्रह नंबर देखते हैं, इसका हर का परिमेयकरण करने पर संख्या प्राप्त होगा। तो परिमेयकरण जानते हैं, यही बीच वाला माइनस से प्लस कर दीजिए, ऊपर नीचे गुणा करवा दीजिए, आंसर आ जाएगा, यानी पंद्रह का आंसर हमारा आ जाएगा। तो तीन का स्क्वायर नौ, नौ में से सात के दुई, यानी यही बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, बी। तो आप लोग देख लीजिएगा, इसको कर लीजिएगा। इसका देखिए अंडर रूट दो बराबर एक दशमलव चार एक चार दो, और इसको कैलकुलेट करेंगे। देखिए ऐसा क्वेश्चन आता नहीं है, ये बहुत पेचीदा टाइप का क्वेश्चन है, और इसको आप लोग सॉल्व करेंगे तो बी वाला ऑप्शन सही होगा, जीरो दशमलव चार एक चार दो, ये वाला ऑप्शन सही होगा। इसको देखिए सत्रह नंबर, यहाँ पर चार लिखा है, इक्यासी का घात माइनस दो लिखा है, तो अजीब टाइप का दिख रहा है, तो मैं इसको सॉल्व करके दिखा देता हूँ। देखिए क्या लिखा है इसमें, देखिए लिखा है अंडर रूट में इक्यासी का घात माइनस दो, और यहाँ पर क्या लिख दिया है चार, और कह रहा है इसका मान बताओ। तो इसका मान कैसे निकालते हैं, तो इसका मान निकालने का तरीका क्या होता है, देखिए कुछ भी आपके सामने, जिसे मान लीजिए यहाँ पर तीन लिखा है और अंडर रूट में पा-, पाँच लिखा है, इसका मान क्या होगा, देखिए इसको ऐसे लिख दीजिए और जो यहाँ पर लिखा रहे इसी को एक बटा करके घात चढ़ा सकते हैं आप लोग। कुछ भी यहाँ पर लिखा हो तो उसी का एक बटा करके घात चढ़ा सकते हैं। यानी यहाँ पर अंडर रूट में मान लीजिए यक्स है और यहाँ पर ये लिखा है, तो इसका मान क्या होता है, यक्स का घात होगा, इसी को एक बटा करके घात के रूप में चढ़ा सकते हैं। तो ये एक फार्मूला होता है। अब इस फार्मूले से इसको हमें सॉल्व करना है, तो कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, अगर यही वाला नियम हम लोग यहाँ पर लगाएं, अप्लाई करें, तो अप्लाई करते हैं इसको। देखिए जो चीज़ बीच में लिखा है इसको देखकर लिख लीजिए, ऐसे इक्यासी का घात माइनस दो लिखा है, माइनस दो ऐसे लिख लीजिए। अब इस पूरे का घात हम लोग चढ़ा सकते हैं, इसको जो यहाँ पर लिखा है इसी का, इसी को चढ़ा सकते हैं, तो चढ़ा दीजिए। देखिए छोटा कोष्टक पहले से लगा था इसलिए मैंने मझला कोष्टक कोष्टक लगा लिया, और चार लिखा है तो एक बटा चार। अब इसको सॉल्व करते हैं तो देखिए इक्यासी की जगह पर इक्यासी रहने दीजिए, माइनस दो, माइनस दो की जगह माइनस दो लिख दीजिए। इस कोष्टक का मतलब क्या होता है, गुणा, और एक बटा चार की जगह एक बटा चार। अब इसका गुणा कीजिए तो इक्यासी की जगह पर इक्यासी ही है, माइनस दो का एक में गुणा हुआ। देखिए जब भी कोई चीज़ गुणा करेगा तो ऊपर वाले से गुणा करेगा, नीचे वाले से कोई मतलब नहीं होता। क्यों? क्योंकि इसका भी बटा एक समझिए छुपा है, और फिर ऊपर का ऊपर में नीचे का नीचे में गुणा होगा, तो माइनस दो एक के माइनस दो बटे एक चौक के चार, इस तरह से। अब इसको सॉल्व करना मैंने अभी अभी आप सबको समझा रखा है इससे पहले वाले अभ्यास में, और इससे पहले वाले अभ्यास में मैंने बताया था कि जब भी किसी भी संख्या का घात भिन्नात्मक हो तो उस भिन्न का हर देखते हैं। अब हर कितना है, चार है। अब आप सोचिए किस संख्या का घात चार चढ़ाएं कि इक्यासी हमें मिल जाए, तो आप सब जानते हैं कि तीन का घात चार अगर चढ़ाएंगे तो इक्यासी हो जाएगा। तो इक्यासी की जगह पर हम लिख सकते हैं तीन का घात चार। अब इक्यासी की जगह पर ये हो गया और माइनस दो बटा चार ऊपर लिखा है तो माइनस दो बटा चार ऐसे ऊपर लिखा रहने दीजिए। देखिए इस तरह से हो गया। देखिए इक्यासी के जगह तीन का घात चार, तीन का घात चार चढ़ाएंगे इक्यासी आएगा, तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस तीन इक्यासी, तो इस तरह से तीन का घात चार इक्यासी हो गया और माइनस दो बटा चार ऊपर लगा लगा रहने दीजिए। फिर इसको सॉल्व करते हैं तो तीन की जगह तीन, चार की जगह पर चार, और कोष्टक का मतलब क्या होता है गुणा, और माइनस दो बटा चार लिखा है तो माइनस दो बटा चार लिखा रहने दीजिए। चार से चार कट गया तो क्या बचा, तीन का घात माइनस दुई, तो तीन का घात माइनस दुई बचा, और तीन का घात माइनस दुई का मतलब होता है एक बटा तीन का घात दो, क्योंकि घात माइनस में है उसे प्लस में करना है तो बटे में करके लिख देंगे, और बटे में एक बटा तीन का स्क्वायर क्या होगा, नौ होगा, तो एक बटा नौ यही हमारा आंसर आ गया। अब देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही है हमारा। तो यहाँ पर आप लोग देखिए, यानी सत्रह नंबर का एक बटा नौ यानी ये वाला सही है, तो ये हो गया। अब हम लोग अट्ठारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो अट्ठारह नंबर दो सौ छप्पन का घात जीरो दशमलव एक छः लिखा है, दो सौ छप्पन का जीरो दशमलव जीरो नौ, इसका मान निकालना है। तो चलिए अट्ठारह नंबर का मान भी हम लोग निकाल लेते हैं। तो अट्ठारह नंबर क्वेश्चन हम सबसे पहले लिखते हैं। तो क्वेश्चन क्या है, दो सौ छप्पन का घात जीरो दशमलव एक छः, जीरो दशमलव एक छः, और फिर गुणा लगा है और फिर लिखा है दो सौ छप्पन का घात, दो सौ छप्पन का घात जीरो दशमलव जीरो नौ। गुणा करने पर घात जुड़ जाता है, ये पूरी दुनिया जानती है, तो गुणा करने पर घात जुड़ जाएगा तो जोड़ दीजिए। तो दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन यहाँ भी है तो दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन ही रहेगा, क्योंकि बेस बराबर है और घात इस समय जुड़ जाएगा। तो जीरो दशमलव एक छः और जीरो दशमलव जीरो नौ जोड़ देंगे तो आप लोग जोड़ना जानते होंगे दशमलव में, जीरो दशमलव जीरो नौ मैं जोड़ कर दिखा देता हूँ आप सबको। नौ छः पंद्रह के पाँच हासिल एक, एक एक दो दशमलव जीरो, यही तो आएगा। अब इसी को यहाँ पर लिख देते हैं। अच्छा जीरो दशमलव पच्चीस को हम लोग लिख सकते हैं दो पाँच को इसको हम लोग लिख सकते हैं पच्चीस बटा सौ, ऐसे लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि दशमलव के इधर दो अंक है तो दो से भाग दे, मतलब सौ से भाग दे, दे देंगे तो पच्चीस बटा सौ लिख सकते हैं। तो पच्चीस बटा सौ आप लोग लिख लीजिए इसको। अच्छा, पच्चीस बटा सौ को अगर हम काट देंगे तो पच्चीस इक्यावन पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, एक बटा चार आ गया, तो एक बटा चार आ गया। अब आप लोग इसको सॉल्व कीजिए। सॉल्व कैसे करेंगे? तो सोचिए किस चीज़ का घात चार चढ़ाएं कि दो सौ छप्पन आ जाए। तो देखिए अगर दो सौ छप्पन का हम सोचें, अगर ध्यान लगाएं तो चार का घात चार चढ़ाने पर दो सौ छप्पन आ जाएगा। तो दो सौ छप्पन की जगह आप लिख दे सकते हैं चार का घात चार, क्योंकि चार का चार में गुणा करेंगे, चार का चार मरतबा गुणा करेंगे तो दो सौ छप्पन आ जाएगा। चार चौक सोलह, सोलह चौक के चौसठ, चौसठ चौक का दो सौ छप्पन, और दो सौ छप्पन की जगह पर यह हो गया, कोष्टक लगाइए, और दो सौ छप्पन की जगह पर यह हो गया, और इसका एक बटा चार चढ़ा है तो एक बटा चार चढ़ा दीजिए। अब देखिए चार से चार कट गया और चार का घात एक बचा, और चार का घात एक मतलब चार ही बचा, और चार का मतलब होता है दो का घात दो, यानी कि हमारा अट्ठारह नंबर प्रश्न अगर देखें तो अट्ठारह नंबर का चार यानी कि यही ये वाला सही है। अब चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो उन्नीस नंबर अब हम लोग देख ले रहे हैं। देखिए अट्ठारह नंबर का कौन सा सही है, हमारा चार सही है। अब उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन कितना आसान है। देखिए पहला अंडर रूट ऐसे लगा दीजिए और चार यहाँ पर लिखा है, चार लिखा रहने दीजिए। फिर दूसरा अंडर रूट लगाते हैं, यहाँ पर तीन लिखा है, तीन लिखा रहने दीजिए, और बीच वाला सॉल्व कर लीजिए, या दो का घात दो को हम लोग लिख सकते हैं, सॉरी इस तरह से मत लगाइए। देखिए चार यहाँ पर लिखा रहने दीजिए, दो का घात दो ऐसे लिखा है, दो का घात दो लिखा है, और जो चीज़ यहाँ पर लिखा रहे, जो चीज़ यहाँ पर लिखा रहे इसको हम एक बटा के रूप में घात चढ़ा सकते हैं, एक बटा तीन के रूप में घात चढ़ा सकते हैं इस तरह से। यानी कि जो चीज़ यहाँ है आप सब जान चुके हैं, एक बात मैंने बताया था आप सबको कि यहाँ पर जो चीज़ रहे, जिसे यहाँ पर कुछ भी लिखा है और यहाँ पर लिखा रहे, मान लीजिए पाँच लिखा है, तो आप लोग लिख सकते हैं पाँच का घात एक बटा तीन। जो भी चीज़ यहाँ पर है उसको एक बटा करके घात चढ़ा सकते हैं। तो देखिए दो का घात दो यहाँ पर था ही बीच में, तो दो का घात दो ऐसे लिखा है, और जो चीज़ यहाँ पर है उसको एक बटा करके घात चढ़ा सकते हैं, तो मैंने चढ़ा दिया। अब देखिए इसको एक बार फिर से लिख लेते हैं। तो दो का घात दो, कोष्टक के बाहर क्या है एक बटा तीन, और जो यहाँ पर है चार, इसको भी तो हम लोग लगा सकते हैं घात के रूप में एक बटा चार, इस तरह से। अब सोचिए आप लोग, देखिए दो की जगह पर दो हो गया, कोष्टक का मतलब क्या होता है गुणा। देखिए दो का घात दो मैंने लिख दिया, कोष्टक का मतलब क्या होता है गुणा, एक बटा तीन है तो एक बटा तीन, फिर कोष्टक माने गुणा, फिर एक बटा चार है एक बटा चार। अब देखिए दो इक्यम दो और दो दुन्ना चार, तो दो ऐसे लिखा रहने दीजिए, एक यक्यम एक इक्यम एक बटा तीन दुन्ना छः, यानी दो का घात एक बटा छः आ गया। देखिए इस तरह से देख लीजिए दो का घात एक बटा छः आ गया, यही हमारा ऑप्शन सही हो गया। तो चलिए इसको रोकते हैं। तो देखिए हमारा 19 नंबर क्वेश्चन का दो का घात एक बटा छः यही हमारा सही हो गया। अब 20 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो 20 नंबर क्वेश्चन भी हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो चलिए 20 नंबर क्वेश्चन हम लोग समझते हैं। चलिए 20 नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो आप सब समझ सकते हैं, मैंने बता भी रखा है आप सबको कि तीन का इसको लिख सकते हैं, इसकी जगह पर लिख सकते हैं दो का घात एक बटा तीन, ऐसे लिख सकते हैं। देखिए दो ऐसे लिख दिया और जो यहाँ पर रहे उसको एक बटा करके लिख दीजिए गुणे, यहाँ पर जो है लिखिए और जो यहाँ पर है उसको एक बटा करके लिखिए गुणे। फिर यहाँ पर देखिए बत्तीस लिखा है तो बत्तीस की जगह पर हम लिख सकते हैं दो का घात पाँच, क्योंकि दो का घात पाँच बत्तीस होता है और इसका घात यानी बत्तीस की जगह मैंने ये, ये लिख दिया और बारह जो यहाँ पर लिखा है इसको हम घात के रूप में लिख सकते हैं, घात के रूप में लिख सकते हैं एक बटा बारह। अब देखिए देखिए इन सबको हम फिर से लिखते हैं। तो दो का घात एक बटा तीन ऐसे रहने दीजिए गुणे दो का घात एक बटा चार फिर गुणे दो का घात पाँच इक्कम पाँच बटा बारह, तो पाँच बटा बारह हो गया। अब आप सब जानते हैं कि बेस अगर बराबर हो, बेस अगर बराबर हो तो उसी को लिख देंगे और घात आपस में जुड़ जाएगा। तो घात आपस में जोड़ेंगे एक बटा तीन प्लस एक बटा चार प्लस पाँच बटा बारह। अब आप एक बटा तीन, एक बटा चार, पाँच बटा बारह को जोड़ कर देखेंगे तो यहाँ पर मैं जोड़ लेता हूँ एक बटा तीन, एक बटा चार और एक पाँच बटा बारह। अगर मैं इसको जोड़ूँ तो तीन चार बारह का लासा लेंगे तो लासा बारह आ जाएगा। तीन से बारह में भाग दें, तीन चौक बारह, चार इक्कम चार प्लस चार तीन बारह, चार तीन पाँच, तो चार तीन सात पाँच बारह आ गया और बारह बटा बारह तो कट गया और हमारा क्या आ गया, एक आ गया। तो हम लोग देखेंगे, देखिए दो की जगह पर दो हो गया और एक बटा तीन, एक बटा चार, पाँच बटा बारह को हम लोगों ने जोड़कर यहाँ पर देखा तो कितना आ गया है, एक आ गया है, तो एक आ गया। और एक आने के बाद देखिए दो का घात एक का मतलब दो ही होता है, यानी कि यही हमारा आंसर हो गया। तो हम लोग देखते हैं कि कौन सा ऑप्शन सही है। तो कौन सा ऑप्शन सही है हमारा, तो 20 नंबर क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, क्योंकि बी ऑप्शन हमें दो दिया गया है और हमारा दो आंसर आया भी है। अब 21 नंबर सबसे लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन यक्स के बराबर है, यानी खाली यक्स आ जाएगा। किसको हम सॉल्व करें तो यक्स आएगा, केवल यक्स आएगा उसका वैल्यू। तो हम लोग देखेंगे अगर सी वाला ऑप्शन देखें तो इसी का मान केवल यक्स आएगा। क्यों? क्योंकि यक्स का घात तीन लिखा है, अब अंडर रूट में है तो अंडर रूट में होने के कारण अंडर रूट हटेगा तो घात एक बटा दो आ जाएगा, क्योंकि मान लेते हैं जब यहाँ पर कुछ ना लिखा हो तो दो लिखा हुआ होता है, तो क्या होगा, नीचे तीन दूना छः और द्वितीय छः, तो छः बटा छः यानी छः से छः कट जाएगा, एक आ जाएगा। अगर आपको समझ में नहीं आया तो मैं यहाँ पर समझा देता हूँ फिर से करके। देखिए 21 नंबर क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। तो 21 नंबर क्वेश्चन क्या है, कौन सा मान यक्स आएगा। तो देखिए अंडर रूट में यक्स का घात तीन है और फिर इस पूरे का घात दो बटा तीन लिखा है। अब इसको सॉल्व करके देखिए आप लोग, देखिए यक्स का घात तीन है तो यक्स का घात तीन ऐसे रहने दीजिए, यक्स का घात तीन है तो यक्स का घात तीन रहने दीजिए। अंडर रूट की जगह पर देखिए जब यहाँ पर कुछ ना लिखा हो तो समझ लेते हैं द्वि लिखा है, छुपा है, और इसका दो छुपा है तो उसको हम लोग एक बटा करके चढ़ा देते हैं, एक बटा दो, जो यहाँ पर लिखा है उसको एक बटा करके चढ़ा दीजिए। अब इतने की जगह पर यह आ गया और इस पूरे का घात दो बटा तीन है तो इस पूरे का घात दो बटा तीन ऐसे लिख दीजिए, इस पूरे का घात दो बटा तीन ऐसे लिख दीजिए। अब देखिए यक्स की आप यक्स हो गया, घात तीन है तो तीन, कोष्टक माने गुणा, एक बटा दो लिखा है एक बटा दो, कोष्टक माने गुणा, और दो बटा तीन है तो दो बटा तीन। अब देखिए तीन का समझिए बटा एक छुपा है, यक्स की आप यक्स हो गया, ऊपर ऊपर वाला गुणा कीजिए, तीन एकम तीन दुन्ना छः बटा एक दुन्नी दुई, दुई तिया छः, तो छः से छः कट गया। अब क्या आ गया, यक्स का घात एक आ गया, और यक्स का घात एक छुपा रहता है हमेशा तो यक्स आ गया इसका मान। और यही तो पूछ रहा है क्वेश्चन हमारा, यानी 21 नंबर क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, 21 नंबर यही तो पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन यक्स के बराबर है। तो जब आप इसको सॉल्व करके देखेंगे तो इसका मान केवल यक्स के बराबर आ जाएगा और इस तरह से हमारा अभ्यास कंप्लीट हो गया।